चलिए आज का एपिसोड में हम लोग Chapter 5 देख रहे थे और आज का एपिसोड है Chapter 5 का, जो कि अवकलन चल रहा था। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि यदि y equal to x cube तो d square y by d x square equal to क्या होगा। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर थोड़ा सा मतलब डिफिकल्ट क्वेश्चन कराइए। तो देखो बाबू, क्या है कि आपके एग्जाम में उतना डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आते हैं, एक मतलब एवरेज क्वेश्चन हमेशा आते हैं और आप लोग ऐसे ही क्वेश्चन को करिए, ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम बोर्ड में नहीं आएगा, ये मैं हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ। और जिस तरह का हम क्वेश्चन करा रहे हैं वैसा ही आएगा आप लोग को। ठीक है, और ज़्यादा हम बात नहीं करेंगे। क्या है फर्स्ट क्वेश्चन कि y equal to x cube, y equal to क्या है, एक्स क्यू है। ठीक है, इसको डी स्क्वायर वाई मतलब डबल डिफ्रेंसिएशन करना है, यानी दो बार अवकलन इसको करना होगा। कैसे करेंगे इसको, हम क्या करेंगे, एक बार अवकलन करेंगे तो d y by d x बराबर, तो आपको तो पता है ना, इस तरह का जब भी आपको क्वेश्चन दिखे तो एक्स के पावर एन के फार्मूला पर है, तो एक्स के पावर एन का अवकलन क्या होता है सबको पता है, n x n minus one होता है। ठीक है, तो इस फार्मूला पर इसको बैठा दो, एक्स और एन का मान तीन है तो क्या हो जाएगा, तीन एक्स का एन और एन माइनस वन, तीन में से वन जाएगा यानी टू हो जाएगा। ठीक है, इतना आ गया, मतलब एक बार जब हम इसको अवकलन किए तो थ्री एक्स स्क्वायर आ गया। किसी को एनी प्रॉब्लम? नो। चलो अब इसको पुनः एक बार फिर अवकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा, d square y by d x square. इसको फिर से अवकलन करेंगे तो क्या होगा, ये तीन कांस्टेंट है बाहर कर देंगे, इसमें क्या लगाएंगे डी, तो d x square by d x, यानी यहाँ से जब इसको सॉल्व करोगे थ्री का थ्री और एक्स स्क्वायर है ना, इस फार्मूला पर बैठाओगे तो टू का टू, एक्स का एक्स, एन माइनस वन तो दो में से एक जाएगा एक, यानी यहाँ से आपका इसका रिजल्ट आ जाएगा। इसको गुना करोगे एक्स के पावर एक एक्स ही होगा, ये दो एक्स और तीन, यानी गुना करेंगे छः एक्स हो जाएगा आपका आंसर। देखो option number B is correct answer. Okay, समझ में आया ना, किसी को कोई प्रॉब्लम? गुड। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है कि यदि y equal to cos log x तो d y by d x बताइए। आइए question number two, y equal to cos log x, ठीक है, तो d y by d x बताना है। तो क्या करेंगे, d y by d x बराबर इसमें डी लगाएंगे तो हो जाएगा d cos log x, ठीक है। अब देखो इसमें हम डी लगाए हैं तो इसका तो डिफ्रेंसिएशन हो रहा है, लेकिन इसका तो नहीं हो रहा है ना। इसको लाएंगे बेस में, यानी बेस बन रहा है, इसको लाएंगे नीचे उठाकर, फिर इसको अवकलन कर देंगे तो हो जाएगा d log x by d x, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा d y by d x बराबर कॉस है ना, तो कॉस एक्स का फार्मूला होता है माइनस साइन एक्स, पता है ना। तो कॉस लॉग एक्स है तो क्या हो जाएगा माइनस साइन लॉग एक्स हो जाएगा, ठीक है। और लॉग एक्स का अवकलन होता है वन बाई एक्स, तो वन बाई एक्स, यानी फाइनल जब इसको करोगे तो d y by d x बराबर ऊपर हो जाएगा माइनस साइन लॉग एक्स और नीचे क्या है एक्स, तो ये हो गया एक्स। ये आपका करेक्ट आंसर। ऑप्शन मिला लो, कौन सा ऑप्शन सही होगा, minus sine log x by x, ये वाला B correct answer. Okay, option number B is correct. अब चलो थ्री नंबर, थ्री देखो क्या है, थ्री देखो d by d x cos inverse x है, तो d by d x cos inverse x, तो बाबू आप लोग से एक सजेस्ट करना चाहते हैं कि डिफ्रेंसिएशन का जितना भी फार्मूला है ना, आप लोग सभी ऑल फार्मूला को याद कर लो, क्योंकि फार्मूला हमेशा आते हैं और हमेशा आएगा भी, इसलिए इसे छोड़ना नहीं। जैसे d by d x cos inverse x का पूछ दिया गया है, तो कॉस इनवर्स एक्स का डिफ्रेंसिएशन जो होता है माइनस वन बाई रूट अंदर वन माइनस एक्स स्क्वायर होता है। इसी तरह आपसे कभी पूछ लेगा साइन इनवर्स एक्स का, पूछ सकता है ना, टेन इनवर्स एक्स का, साइन एक्स का, एक्स के पावर एन का, ई के पावर एक्स का, ए के पावर एक्स का, तो आप लोग कन्फ्यूजन में नहीं पड़ना है। फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इतना समझ लो कि एग्जाम में आपको दो सिर्फ डिफ्रेंसिएशन से फार्मूला पूछेगा ही पूछेगा, याद कर लोगे तो बहुत प्रॉफिट होगा आप ही लोग के लिए, ठीक है, याद रखोगे ना। चलो नेक्स्ट देखो, अगला है चार नंबर। चार नंबर है कि यदि y बराबर x के पावर फाइव तो d y by d x, ये भी बहुत ईजी है, इजी ही आता है, क्या करोगे, ज़्यादा हम मान लो डिफिकल्ट क्वेश्चन भी कराएंगे तो कोई प्रॉफिट होगा नहीं, ठीक है। जिस तरह का एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं तो वही क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट में ही बताएंगे, ये नहीं कि हम पूरा हार्ड हार्ड क्वेश्चन करा देंगे और इम्पोर्टेंट और आपके एग्जाम में आएगा ही नहीं, तो क्या फ़ायदा। हाँ, बुक पढ़ाते हैं, थ्योरी पढ़ाते हैं, तो वहाँ पर कह सकते हो सर और डिफ़िकल्ट थ्योरी पढ़ाइए, डिफ़िकल्ट और क्वेश्चन कराइए, वो अलग की बात है। लेकिन जब हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहे हैं तो यहाँ पर जो प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं वैसा ही कराएंगे, ठीक है। तो अब नहीं लिखना कमेंट में कि सर हाँ ऐसा डिफ़िकल्ट क्वेश्चन कराइए, ऐसा ही आता है आप लोग को, ठीक है। जिस तरह का आता है वैसा कराएंगे, डिफ़िकल्ट होगा तो डिफ़िकल्ट कराएंगे, ईजी है तो ईजी ही कराएंगे। वाई बराबर एक्स के पावर फाइव है तो डी बाई डी एक्स निकालना है, तो क्या करेंगे, बस d y by d x बराबर फार्मूला लगा देंगे एक्स के पावर एन वाला, n x n minus one, n है तो एन, एक्स है तो x, n minus one five minus one कितना फोर, फाइव एक्स का पावर फोर आपका करेक्ट आंसर सी। समझ में आया? चलो नेक्स्ट फाइव देखो, फाइव क्या है, फाइव है आपका कि अगर y equal to tan sine inverse x तो d by d x, ये ऑप्शन वाला नहीं है, कभी कभी शॉर्ट में पूछ लेता है ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। y equal to tan, formula जिनको याद रहेगा उनको डिफ्रेंशिएशन में कोई दिक्कत होगा ही नहीं। इसको x के सापेक्ष जब भी दो नंबर में आएगा तो उसको पहले लिखना कि जिस सापेक्ष में दिया है अवकलन करने को लिखेंगे, x में है ना, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है। तो d y by d x equal, इसमें डी लगाएंगे तो d tan sine inverse x, यहाँ से टेन का डिफ्रेंशिएशन हो रहा है लेकिन साइन इनवर्स क्या बन रहा है बेस, इसको उठाकर लाएंगे नीचे साइन इनवर्स एक्स, और ये हो जाएगा d sine inverse x by d x. यहाँ से क्या हो जाएगा d y by d x equal, tan का फार्मूला जानते हो ना, टेन एक्स का जानते हो सेक स्क्वायर एक्स, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स के बदले साइन इनवर्स एक्स है तो साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा, और साइन इनवर्स एक्स का क्या हो जाएगा वन बाई रूट अंदर one minus x square, okay. तो आपका यहाँ से फाइनल जो रिजल्ट हो जाएगा d y by d x का वैल्यू वन और इतना से गुना करेंगे तो होगा sec square sine inverse x और रूट अंदर one minus x square, your final result, okay. Next देखो छः नंबर, छः नंबर देखो क्या है, थोड़ा आप लोगों को इलेवेंथ का एक क्वेश्चन दे दिया गया है। बोल रहा है कि d by d x limit x tends to a x के पावर फाइव माइनस ए के power five by x minus a. थोड़ा इसको हम अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। छः number d by d x limit X tends to zero x के पावर फाइव माइनस ए के power five by x minus a, ठीक है। देखो आप पढ़े होंगे कि लिमिट, यहाँ पर लिख ही देते हैं, आप पढ़े होंगे कि limit x tends to zero x के पावर फाइव माइनस ए के power five by x minus a. जब ये रहता है तो इसका फार्मूला होता है, क्या होता है, n x n minus one. ये वाला फार्मूला लिमिट में आप लोग को पढ़ाए थे, याद है कि नहीं याद है पहले बताओ। याद तो सबको होना चाहिए, सबको याद है ना? किसी को ऐसा नहीं है ना कि याद नहीं है, याद होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको x के पावर फाइव है माइनस ए के power five by x minus a है, तो इसको जब हम तोड़ेंगे इस फार्मूला पर तो क्या हो जाएगा, एन के जगह फाइव है तो क्या हो जाएगा, five x five minus one, यानी फाइव एक्स के पावर फोर आ जाएगा। जब इसको ब्रेक करेंगे तो इतना आएगा इस फार्मूला पर। ये फार्मूला होता है, इलेवेंथ में पढ़े हो, तो यानी डी बाई डी एक्स इस टोटल का फार्मूला बन करके आया फाइव एक्स के पावर फोर, और यहाँ पर ए है ना, यहाँ पर ए है तो देखो याद रखिएगा, यहाँ पर x के पावर फाइव माइनस ए के power five by x minus a है, तो यहाँ एन एक्स नहीं होता है, यहाँ एन ए होता है, याद रखिएगा एन ए होता है, ए है ना तो ए होता है, तो यहाँ पर ए ही रहेगा क्योंकि यहाँ भी ए है, यहाँ ए है, ठीक है। तो फाइव ए के पावर फोर हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो फाइव कांस्टेंट है तो बाहर निकाल देंगे, d by d x a के पावर फोर, फाइव का फाइव और ए के पावर फोर, ए क्या है कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है, तो फाइव से जीरो से गुना कर देंगे, जीरो योर आंसर. देखो इसमें ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर क्या डी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ओके। और ये देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न दो लाए हैं, सेवन और एट, ठीक है। सेवन एट बहुत इंपॉर्टेंट है, हमको लगता है कि आप लोग बना दोगे तो बहुत ही अच्छा एक स्टूडेंट हो आप, ठीक है, इतना हम आपको मान सकते हैं। और वीडियो को रोको और क्वेश्चन को लिखो सेवन नंबर को और बनाओ एक बार, ठीक है। देखते हैं आप लोग से बनता है कि नहीं बनता है, जिनसे नहीं बनेगा वो वीडियो को आगे बढ़ाकर देखेंगे, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, जिन लोगों से बनेगा बोल देना सर हमने बना दिया, जिनसे नहीं बनेगा बोलना सर हमसे नहीं बना, ठीक है, बोलना नहीं। क्या है कि D Y by D x निकालना है जब एक्स बराबर इतना दिया है, एक्स बराबर y log x into y दिया है, ये आपका क्वेश्चन है, इसका D Y by D x निकालना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आएगा तो आपको मतलब लॉन्ग में भी आ सकता है कभी कभी, ठीक है। अब बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, कन्फ्यूजन में पड़ जाते हैं, आप भी पढ़ेंगे मेरे को लगता है ऐसा, ठीक है, लेकिन देखो चेक करो, आप बना दोगे तो बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। कैसे करेंगे इसका डी बाई डी एक्स निकालेंगे, सबसे पहले देखो एक्स बराबर y log x into y है ना, है, चलो अब यहाँ देखो एक्स है, और यहाँ क्या है, वाई मल्टीपल में, इधर आएगा तो क्या कर देगा, भागा, इधर क्या बच गया, लॉग एक्स इंटू वाई, बीच में बराबर का साइन है तो इम्प्लाइड का साइन देंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको देखो एक्स बटा वाई, नीचे वाई है, यहाँ लास्ट में भी वाई है, तो इसको वाई के सापेक्ष अवकलन करेंगे, ठीक है। तो लिखेंगे वाई के सापेक्ष अवकलन करने पर क्या हो जाएगा, इसको you by we पे तोड़ेंगे तो भी को पहले बाहर, भी को पहले बाहर, तो क्या बचेगा आपका एक्स, तो d x by d y होगा। क्यों एक्स नहीं होगा नीचे, क्योंकि वाई के सापेक्ष कर रहे हैं। माइनस इस बार एक्स को बाहर और वाई को अंदर d y by d y हो जाएगा बराबर में। ये देखो इसमें पूरा में डी लगाएंगे तो d log x into y base log का तो होगा लेकिन एक्स इंटू वाई बेस बन रहा है तो हो जाएगा डी एक्स इंटू वाई। और यहाँ देखो x into y u into v पर है तो यहाँ पर x into y by d x कर देंगे और अगले स्टेप में इसको यू इसको भी मान करके आगे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, वाई का y d x by d y minus यहाँ से x d y by d y one हो जाएगा। यहाँ लॉग एक्स इंटू वाई है तो लॉग एक्स का वन बाई एक्स होता है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा एक्स इंटू वाई हो जाएगा। और यहाँ देखो इसको you into we पे तोड़ेंगे तो एक्स को यू को बाहर, तो इसको करेंगे अंदर d y by d y, यहाँ एक्स नहीं होगा वाई होगा क्योंकि वाई के सापेक्ष कर रहे हैं, ठीक है। प्लस फिर इस बार वाई को बाहर d x by d y, ठीक है। अब यहाँ देखो तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये वाई है और यहाँ पर एक्स है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया जाए, मिलाओ तो यहाँ पर ऐसा क्या काम किया जाए कि कुछ कॉम्बिनेशन बन जाए। हाँ एक बात और छूट रहा है, जब ये you by we पर तोड़ रहे हैं तो आप पता है ना कि बाटा में भी स्क्वायर भी होता है, तो भी यानी वाई का मान क्या है, वाई है तो वाई स्क्वायर होगा। इसको हम लोग छोड़ते जा रहे हैं गलती से, छोड़ना नहीं है आप लोग एग्जाम में कभी छोड़ना नहीं है तो मिस्टेक हो जाएगा। भी स्क्वायर होता है नीचे ना तो वाई स्क्वायर लिखेंगे। तो यहाँ से देखो वाई और ए वाई कैंसिल, एक वाई बचेगा, ठीक है। अब क्या करते हैं, यहाँ से ध्यान देना कि ये बराबर में है, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो इधर क्या करेगा गुना, तो इसको हम गुना करा देंगे तो x y d x by d y minus ये भी, इसमें भी एक्स गुना करेगा तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर हो जाएगा, होगा ना।
और देखो इक्वल में, अब यहाँ देखो एक्स तो इसमें गुना कर दिया लेकिन वाई बच गया यहाँ पर, तो वाई क्या करेगा, इसमें अगर गुना कराएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर जब वाई आकर गुना कराएगा तो एक क्या हो जाएगा, इसमें इसमें हो जाएगा एक्स पहले से है और वाई जाकर इसमें गुना करा देगा तो एक्स वाई और डी बाई डी कितना वन हो जाएगा, ठीक है। प्लस यहाँ देखो अब क्या करेंगे, वाई और यहाँ पर वाई है, इसमें गुना करेगा तो क्या होगा, वाई स्क्वायर, और यहाँ पर देखो तो d x by d y है तो d x by d y, ठीक है। अब क्या करते हैं देखो d x by d y और d x by d y दोनों को एक तरफ लाते हैं तो क्या हो जाएगा, x y d x by d y, ये प्लस इधर जाएगा तो minus d x by d y बराबर में एक्स वाई है और ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा। तो यहाँ से देखो तो दोनों में कॉमन लेंगे, d x by d y common लिए तो बच जाएगा x y minus y square बराबर में x y plus x square. ये गुना कर देगा तो भाग कर देगा तो d x by d y बराबर x y plus x square और x y minus y square, इतना आपका d x d x by d y आ गया, ठीक है। क्या आपका आ गया d x by d y, बात को समझ रहे हो ना, d x by d y आ गया। आपको क्या निकालना है, आप यहाँ आ जाओ, आपको निकालना है d y by d x, क्या निकालना है, d y by d x. तो क्या करोगे, यहाँ पर देखो आपको निकालना है d y by d x, तो क्या करेंगे हम, इस पर हम हल कर देते हैं आगे, इसको उल्टा कर देते हैं, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, दोनों तरफ। तो क्या हो जाएगा, x y minus y square और x y plus x square. कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या करेंगे, अब देखो अब क्या करते हैं कि आपका फाइनल रिजल्ट ये भी हो गया, ये भी करेक्ट आंसर है, क्योंकि हमें d x by d y था, इसको उलट दिए तो डी बाई डी एक्स का माना गया। नहीं तो आप ऐसा भी करना चाहते हो कि यहाँ पर जो एक्स स्क्वायर है और जहाँ जहाँ एक्स है उसको हटाना चाहते हो तो हट भी जाएगा, लेकिन हमारे ख्याल से इतना ही पर छोड़ देना, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। किसी किसी बुक में क्या किया जाता है कि सभी पद में एक्स स्क्वायर से भाग दे दिया जाता है, लेकिन वो अच्छा नहीं लगता है हमें, ठीक है। मेरा कहना मानो इतना ही तक बनाना, ठीक है। एक स्टेप करने में ज़्यादा है क्या, एक सब में एक्स स्क्वायर से भाग देना है, सबको आता है देने, लेकिन वो मेथड नहीं है, ठीक है। मान लो कहीं पर आंसर आ रहा है कि एक्स स्क्वायर से भाग देने पर, और वो आंसर आप, आप जाकर मैच करा रहे हो, मान लो कि आपने यहाँ पर आंसर दिया है इस तरह का, ठीक है, मानते मानकर चलते हैं कि ये आंसर आपको दिया हुआ है, आपको पता है, वो देख लिए आंसर, हाँ इतना आया हुआ है, ठीक है।
कैसे आया हुआ भाई? जब हम इसमें एक्स स्क्वायर से भाग दे रहे हैं तो इसमें इतना आंसर आया हुआ है। और मान लो जब आप एग्जाम में जाओगे तो आपको आंसर रहेगा क्या? आपके पास आंसर तो नहीं रहेगा। आपको क्या करना होगा? सही से कैलकुलेशन करना होगा, अच्छे से डिफरेंशिएशन का फार्मूला लगाना होगा, अच्छे से सॉल्व करना होगा। आपका तो मकसद यही बनेगा। आंसर तो आपको पता नहीं रहता एग्जाम में। आप क्या करोगे? सही से कैलकुलेशन, सही से डिफरेंशिएशन का फार्मूला करोगे, सही से सॉल्व करोगे। आपका आ गया इतना, आपको आंसर पता नहीं है तो आप इतना ही बना कराओगे ना। लेकिन आंसर देख करके और बनाओगे तो आंसर तो आ जाता है, लेकिन मेन मकसद होता है कि आप लोग अपने खुद से बनाओ, कैलकुलेशन सॉल्व अच्छा से होना चाहिए, डिफरेंशिएशन का फार्मूला अच्छे से लगना चाहिए, ये आप लोग का मकसद होना चाहिए। ये नहीं कि मतलब आंसर मैच करे तभी होगा सही, नहीं, सही से आप लोग कैलकुलेशन करो, अंत तक करो, वही आपका एक्यूरेट आंसर होता है। नहीं तो बहुत सारे बच्चे क्या बोलते हैं, हमेशा हमेशा बोलते रहते हैं कि सर इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन का सब आंसर मैच नहीं कर रहे हैं। अब बताओ एक बात हमें कि मान लो आप सेवन पॉइंट टू का क्वेश्चन नंबर चौबीस सॉल्व कर रहे हो और आप आंसर बुक में देख लेते हो, देख लेते हो ना, देख लिए कि हाँ इतना आंसर आया है, तो आंसर देख लिए, एक स्टेप बच रहा है तो आप उसको आगे बना दोगे। लेकिन जब आप एग्जाम में जाओगे तो आपके पास आंसर रहेगा क्या? नहीं रहेगा। आपको क्वेश्चन मिलेगा, आपको काम बनता है कि सही से डिफरेंशिएशन करते हुए, सही से फार्मूला लगाते हुए, सही से सॉल्व करते हुए अंत तक उसको सॉल्व कर दे, वहीं आपको एक्यूरेट आंसर माना जाएगा। अब एग्जामिनर सोचने लग जाएगा कि हाँ आंसर मिला करके मारेंगे सही, तो मूर्ख मास्टर है, जो एग्जामिनर है मूर्ख है, ठीक है। एक अच्छा जो टीचर होगा, जो पढ़े लिखे इंसान होगा, वो आपको देख करके हाँ नंबर दे देगा, हाँ स्टूडेंट इतना तक सॉल्व किया है, वो सही नंबर मिल जाता है। लेकिन जो मूर्ख होता है, जो पाँचवा छठवां तक पढ़ाता है, बारहवां का कॉपी देखने चल जाता है, वो क्या करेगा, आंसर आंसर शीट लिए रहेगा और काट देगा आपका डायरेक्ट आंसर। तो वहाँ पर गलत नंबर कभी आ जाता है स्टूडेंट लोगों को, ठीक है। तो ऐसा होता है। तो चलिए आज की क्लास को ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में।